dil hai ke manta nahin का रीमेक महेश भट्ट क्यों करना चाहते हैं और इसके रीमेक में Emraan Hashmi को क्यों साइन किया जा रहा है? Emraan Hashmi का सबसे यादगार किस कौन सा है? दिल है manta के रीमेक की स्टोरी क्या होगी? मैं आपका स्वागत करता हूं BOLLYGRAD के फिल्मी गलियारे में। हमेशा से जवां दिलों की नब्ज को पहचानने वाले महेश भट्ट आशिकी 2 की सफलता के बाद दिल है manta nahin का रीमेक लेकर आने वाले। फिल्म में उनके फेवरेट Emraan Hashmi अभिनेता aamir khan वाला रोल निभाएंगे। हालांकि अभी तक इस बात का फैसला नहीं हो सका है, कहानी पुरानी वाली रखी जाएगी या फिर कुछ बदलाव किया जाएगा। महेश भट्ट बताते हैं, जो फिल्म मैंने डायरेक्ट की थी वो it happen in one night पर आधारित थी, लेकिन उस फिल्म में हीरो के किरदार के साथ पूरा इंसाफ नहीं हो सका। लेकिन इस बार हम कोशिश करेंगे कि ये किरदार और असरदार दिखाया जाए। ये किरदार इंग्लिश फिल्म में क्लार्क गाबेल ने निभाया था, वो कुछ जमा नहीं था, लेकिन एमी का किरदार बहुत ही बेहतरीन था और एक ऐसी लड़की थी जो अपने दिल ही दिल में हीरो से प्यार करती है। लेकिन अब हम दिखाएंगे कि वो लड़की पूरी तरह से प्यार में डूबी हुई है। लगता है महेश भट्ट प्यार के रंग में डूबते बॉलीवुड के उस नए रुझान को अच्छे से कैश कराना चाह रहे हैं। 90 के दशक में बनी ये फिल्म आज भी उतने ही चाव से देखी जाती है जितने चाव से उस समय देखी गई थी। टी सीरीज के मालिक भूषण कुमार ने भी हाल ही में एक इंटरव्यू में कहा कि हम भी इस फिल्म का रीमेक करना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि dil hai ke manta nahin पर हम काम करने को लेकर सोच रहे हैं। मेरे पिता की विरासत को आगे ले जाने की मेरे ऊपर एक बड़ी जिम्मेदारी है। उन्होंने ये भी बताया कि dil hai ke manta nahin की अगली फिल्म सिंपल लव स्टोरी होगी जो आज के जनरेशन को ध्यान में रख के बनाया जाएगी। जब लॉकडाउन खत्म हो जाएगा तो इस फिल्म को फ्लोर पर लाया जाएगा। इससे तो इतना समझ आ रहा है कि फिल्म काफी धमाकेदार होने वाली है और फिर से इसका म्यूजिक लोगों को खुश करने वाला है, क्योंकि 90 के दशक में इस फिल्म का म्यूजिक हर गली हर मोहल्ले की शान हुआ करता था और हर लड़कों की जुबान पर था। प्रकार से कह सकते हैं कि मोहब्बत की बाइबल कहा गया है इस फिल्म के गानों को। aamir khan ने इस फिल्म के लीड रोल में नजर आए थे और इसमें अभिनेत्री पूजा भट्ट उनके साथ नजर आई थी। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 4 करोड़ 2 लाख रुपए की कमाई की थी। इस फिल्म का बजट 2 करोड़ रुपए था। Emraan Hashmi की गिनती बॉलीवुड के काबिल अभिनेताओं में होती है। कहा जाता है कि इमरान अपने दम पर फिल्मों को हिट करा देते हैं। इसके साथ ही इमरान की एक बड़ी छवि ऐसी है जिसके लिए उनके फैंस उन्हें सबसे ज्यादा मानते हैं। ये छवि है सीरियल किसर की। बॉलीवुड में इमरान की ये इमेज सबसे अधिक पॉपुलर है। जब इमरान से पूछा गया कि वो अपने जीवन की सबसे बेहतर किस किसे मानते हैं तो उनका जवाब बड़ा इमोशनल था। इस बात का जिक्र इमरान की किताब the kiss of life में भी है। इसका जिक्र इमरान ने एक शो में भी किया था। इमरान ने बताया कि उनके लिए सबसे यादगार किस कौन सी थी, तो इमरान ने कहा कि जब मेरा बेटा आयन कैंसर से जंग जीत गया और मैंने उसका माथा चूमा, वो किस मेरे लिए सबसे यादगार थी, मेरे लिए सबसे बड़ा लम्हा था। अपने जज्बात को शब्दों में बयां करना उतना आसान नहीं है जितना उसका एहसास।
जब मैंने अपने बेटे के माथे को चूमा तो उस समय खुशी, उत्साह और प्रसन्नता की मिक्स फीलिंग, उसका चेहरा मेरे लिए भावनाओं का पूरा पुलिंदा था। मेरा बेटा कैंसर की जकड़ में आया तब हम में से कोई भी इसके लक्षण को पहचान नहीं पाया। माता पिता के रूप में हम में से जो गलती हुई वो ये थी कि हमने अपने बेटे के बाएं तरफ बढ़ते हुए ट्यूमर के उभार की तरफ ध्यान नहीं दिया। हम सभी लोग सिर्फ ये सोचते रहे कि उसका वजन बढ़ रहा है। जब आयन ने कैंसर की जंग पूरी जीत ली तो जब मैंने उसके माथे को जैसे चूमा था, वो इमोशनल किस मेरे लिए हमेशा यादगार रहेगा। क्या इस फिल्म में aamir khan को काम करना चाहिए? तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप हमें कमेंट करके बताइए।